मॉर्निंग बुलेटिन की शुरुआत करते हैं। दक्षिण अफ्रीका से फैले कोरोना वायरस के ओमिक्रॉन वेरिएंट को लेकर एक और जहां दहशत का माहौल है, तो वहीं दूसरी ओर विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी कि डब्ल्यूएचओ ने बच्चों में संक्रमण को लेकर एक अहम जानकारी साझा की है। डब्ल्यूएचओ के यूरोप ऑफिस ने बताया कि 5 से 14 साल के बच्चों में संक्रमण तेजी से बढ़ रहा है। डब्ल्यूएचओ यूरोप के regional director doctor Hans Kluge ने कहा कि वैक्सीनेशन से राहत मिली है और पिछले पीक की तुलना में मौतों की संख्या भी कम हुई है। वहीं अभी बात करें तो उन्होंने ये भी कहा कि तिरपन देशों में पिछले दो महीनों में कोरोना के मामले और मौतों की संख्या दुगनी हो गई है। वहीं उन्होंने कहा कि डेल्टा वेरिएंट अब भी फैल रहा है और इसी बीच ओमिक्रॉन वेरिएंट के भी 21 देशों में 432 मामले सामने आ चुके हैं।